दोस्तों अभी चारों ओर साउथ हो या बॉलीवुड या फिर कहीं कुछ अगर लोग सोच रहे हैं क्या हॉलीवुड की एवेंजर्स ये काम कर सकती है, मतलब गाइस यहाँ बाहुबली के बाद एक और सबसे बड़ा दोस्तों सस्पेंस आ चुका है कि आखिर कौन तोड़ेगा दोस्तों पुष्पा दी रूल का वर्ल्ड वाइड डे वन का रिकॉर्ड, यानी कि 294 करोड़। यहाँ पे कौन शुरुआत करेगा 300 करोड़ क्लब की, यानी कि 300 करोड़ ऑन डे वन। क्या हमें इसके लिए एस एस राजामौली की मच एंटिसिपेटेड मूवी जो कि कहीं 2027 या 28 में आएगी उसका इंतज़ार करना पड़ेगा, या उससे पहले ही कोई मूवी उस रिकॉर्ड को दोस्तों तोड़ देगी? तो उसका जवाब आज के इस वीडियो में दोस्तों आपको मिलने वाला है। War 2 से रिलेटेड दोस्तों जबरदस्त तरीके के अपडेट दोस्तों आपको इस वीडियो में मिलेंगे। और क्या हकीकत में इस मूवी में कैमियोज की भी बरसात होगी? क्योंकि कहीं ना कहीं अगर हम लोग स्पाई यूनिवर्स की मूवीज़ की बात करते हैं तो लोग बोलते हैं कि एक कैमियो घुसा देंगे और उसके भी स्टार आके देख लेंगे तो फिर तो ओपनिंग लगनी ही है। तो गाइस बात करेंगे क्या पठान का कैमियो होने वाला है या फिर और किसी कैरेक्टर का। तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे ही और वीडियो मिलते रहें। तो गाइस देखो, इस बात में कोई शक नहीं है कि पुष्पा 2 ने वो जो नंबर हासिल किया वो एक अनइमेजिनेबल नंबर था, बहुत खतरनाक नंबर था। मतलब गाइस यहाँ पे उस तरीके के नंबर सिर्फ हम लोग एस एस राजामौली की मूवीज से एक्सपेक्ट करते हैं। और अगर आप लोग देखो तो पुष्पा के पास चांस तो था कि हाँ वो रिकॉर्ड दोस्तों क्रिएट कर सकती है, इवन 300 करोड़ भी कर सकती है, क्योंकि फ्रेंचाइजी वाली मूवी थी, हर जगह सर चढ़ के दोस्तों इस मूवी का जो नशा है वो चढ़ा। लेकिन इतनी ज़्यादा वायरल मूवी ने दोस्तों 300 करोड़ क्लब की शुरुआत नहीं की, सिर्फ 6 करोड़ से रह गया। तो क्या कोई ऐसी मूवी है जो उससे भी भयंकर दोस्तों कमाई कर सकती है? तो इसका जवाब है दोस्तों हाँ है, और वो है नन अदर देन दोस्तों स्पाई यूनिवर्स की हाईली एंटिसिपेटेड मूवी, मतलब वो मूवी जिसका डंका न केवल बॉलीवुड बल्कि साउथ में भी दोस्तों बजेगा। अगर आप लोग पुष्पा की दोस्तों बात करते हो, पुष्पा ने 72 करोड़ रुपए की दोस्तों कमाई की थी हिंदी वर्जन में, जबकि अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो हिंदी का उसमें कोई हीरो नहीं था भाई, नहीं ना, ना ही कोई टेक्नीशियन ना कोई डायरेक्टर, कुछ भी नहीं था गाइस, प्योर साउथ की वो मूवी थी। अगर वो फहद फासिल वाला किरदार, जस्ट आप लोग सपोज करो कि वो फहद फासिल वाला जो किरदार है बॉलीवुड के अंदर का कोई एक्टर लाइक शाहिद कपूर या फिर कोई और एक्टर दोस्तों करता तो और ज़्यादा गाइस यहाँ पे कमाई की उम्मीदें होती, उनके भी फैंस आ जाते, या फिर कोई और बड़ा जो एक्टर है गाइस वाला किरदार करता। हालांकि गाइस यहाँ पे आ, वो अपने आप में गाइस देखो बहुत ज़्यादा हाइप ली हुई थी, तो ये सब भी बातें एक कहीं ना कहीं छोटी लगती है। लेकिन फिलहाल आप लोग बोलोगे कि यार ये बता मुझे कि War 2 में क्या ऐसा पोटेंशियल है कि ये मूवी बॉक्स ऑफिस को उठा के पटक देगी, चीर देगी, फाड़ देगी। देखो भाई सबसे बड़ी बात, सबसे गजब बात तो यही है कि दो सबसे बेहतरीन कलाकार as acting wise, as looking wise और एज दोस्तों यहाँ पे मास एलिमेंट्स अगर हम लोग देखते हैं तो इनकी बहुत बेहतरीन है। HritikRoshan और Jrntr पहली बार पहली बार एवर गाइस कोलैप्स कर रहे हैं यहाँ पे, पहली बार यहाँ पे ये लोग गाइस सामने आ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं इनके फैंस तो भाई ज़बरदस्त तरीके का स्वागत करेंगे। दूसरी बात, फ्रेंचाइजी मूवी है, पार्ट वन को कितना ही ज़्यादा गाइस प्यार मिला, कितना ज़बरदस्त सपोर्ट मिला। इवन हॉलीवुड में भी दोस्तों उसके एक्शन सीक्वेंस की भाई चर्चाएं हुई थी। आपको वो एक हॉलीवुड की मूवी थी, मैं नाम भूल रहा हूँ, शायद रोमांटिक मूवी थी, उसमें वो गाड़ी वाला गाइस जो सीन है कितना वायरल हुआ था। इवन और भी कई चीज़ें, वो बाइक चेजिंग वाला गाइस सीन कितना वायरल हुआ था। तो ऐसे में ये जो मूवी है ये परफेक्ट एग्जाम्पल है जो रिसेंट मूवी आने वाली है उनका कि ये पुष्पा के रिकॉर्ड को तोड़ेगी। हालांकि उसके बाद 26 में तो है ही कई मूवी, लाइक स्पिरिट है, किंग है, एनिमल 2 है, या फिर एस एस राजामौली और महेश बाबू की मूवी है। लेकिन हम लोग अभी इतनी दूर दराज की बात नहीं कर रहे ना, अभी हमारे सामने क्या है, सामने है यहाँ 14 अगस्त 2025। हालांकि गाइस एक और कन्फ्यूजन चल रहा है, क्या ये मूवी 2025 में आ रही है, क्या 15 अगस्त में आ रही है, या फिर ये 26 में जाएगी? तो इसकी इसके ऊपर भी बात करेंगे, तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो गाइस यहाँ पे सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि आखिर ये मूवी कितनी बड़ी होने वाली है, कितनी ग्रांड होने वाली है। देखो भाई, अगर आप लोग स्पाई यूनिवर्स की मूवी की बात करते हो आफ्टर गाइस पठान, तो यहाँ पे वो अपनी बड़ी बड़ी मूवी के दोस्तों जो बजट है अप्रॉक्सीमेटली 300 करोड़ से तो ऊपर रख ही रहे हैं। इवन टाइगर 3 का ही बजट कुछ 300 करोड़ था, 225 करोड़ बजट था पठान का। इवन जो अभी फीमेल ओरिएंटेड मूवी आ रही है अल्फ़ा, उस मूवी का खुद भाई वो फीमेल ओरिएंटेड मूवी के ऊपर वाई आर एफ दो सौ करोड़ खर्चा कर रहा है। हालांकि आलिया भट्ट है, सरवरी बाग है, इवन गाइज आप लोग कह सकते हो कि एज विलन यहाँ बॉबी देओल इस इस यूनिवर्स का हिस्सा होने वाले हैं। तो कहीं ना कहीं चीज़ें बहुत ज़्यादा गाइज मज़ेदार होने वाली है। और स्पाई यूनिवर्स अभी अगर आप लोग सोच रहे हो कि War 2 में सलमान खान की एंट्री करवाने वाले हैं एज टाइगर, तो गाइज इस करेक्टर को अभी थोड़ा होल्ड में रखा जाएगा, ठीक है। अभी टाइगर 4 या फिर आप लोग टाइगर वर्सेस पठान थोड़ा सा दूर की बात सोचो, अभी थोड़ा सा टाइम लगेगा उसमें। उससे पहले हमने हमें आ, ये अल्फ़ा, उससे पहले War 2, फिर पठान 2 आते हुए दिखाई देंगे। तो फिलहाल दोस्तों यहाँ पे War 2 की अगर हम लोग बात करें, सबसे स्पेशल चीज़ वो तो मैंने आपको बता ही दिया है, एक फ्रेंचाइजी है, दो बड़े स्टार हैं, और वो ऐसे ऐसे वैसे स्टार नहीं कि एक 19 और एक 20, ऐसा नहीं है, दोनों का ही अपना अलग भाई पागलपन है फैंस के अंदर। साउथ के अंदर अपने यहाँ पे Jrntr फाड़ेंगे और हिंदी में देख लेंगे भाई साहब यहाँ पे नन अदर देन HritikRoshan. तो कहीं ना कहीं ये दो चीज़ तो स्पेशल है ही। और इसके अलावा दोस्तों एक और बड़ी चीज़ है, वो है इस मूवी का डायरेक्शन। देखो भाई, आप लोगों को लगेगा कि यार स्पाई यूनिवर्स की मूवी है यार, वार कितनी ज़बरदस्त एक्शन मूवी, तो ज़बरदस्त एक्शन होते हुए दिखाई देंगे। तो देखो भाई, एक्शन तो होंगे ही, उसके लिए हॉलीवुड से बाकायदा एक्शन डायरेक्टर को बुलाया गया है, इवन खुद आदित्य चोपड़ा ने नज़र रख रखी है। लेकिन गाइस इसमें स्टोरी और तगड़ी होगी, यानी कि गाइस यहाँ पे जो कहानी होगी वो बहुत ज़बरदस्त होगी। और अभी के अगर हम लोग लेटेस्ट अपडेट की माने तो फिलहाल एक भी जो गाइस कैमियो की शूट है उसको अभी तक पिक्चराइज नहीं किया गया है। लाइक बहुत हद तक चांस है कि पठान की शायद इसमें कैमियो हो जाए, लेकिन मैं कई सोर्स से ये देख रहा हूँ कि शायद कैमियोज दोस्तों शायद ना रखें, हाँ, पुराने करेक्टर आपको इसमें होते हुए दिखाई दे सकते हैं, लाइक जिम का करेक्टर, उनकी वो जो जिम है गाइस, हमें नहीं पता था कि वो पहले कैसे काम करता था, शायद पुरानी चीज़ें गाइस कुछ देखने को मिले तो वो चीज़ें हो सकती हैं। लेकिन पठान का, टाइगर का कैमियो इस वक्त तक अभी तक अभी तक शूट नहीं हुआ है। मूवी को रिलीज़ होने में देखो दिसंबर गया, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, जुलाई लास्ट ही मान लो, क्योंकि अगस्त के पंद्रह चौदह तारीख को तो मूवी आ ही रही है। तो गाइस इस सात महीने में इस मूवी का अभी और भी कई शेड्यूल की शूटिंग होनी है। खबरों का कहना है कि भाई जिस लेवल में इस मूवी के क्लाइमैक्स को शूट किया जाएगा दोस्तों, वो आपने आज तक इंडियन सिनेमा में कभी नहीं देखा। अभी हमने देखा कि कैसे ट्रिपल आर के क्लाइमैक्स के लिए कितने पैसे बहाए गए। इवन दोस्तों पुष्पा के क्लाइमैक्स में क्या ही पैसा गाइज इन लोगों ने बहाया और कितना ज़बरदस्त क्लाइमैक्स था। बताया जा रहा है कि ये उनसे दस गुना क्या सौ गुना ज़बरदस्त क्लाइमैक्स दोस्तों होगा। देखो भाई, मेरा ये मानना है कि आपकी मूवी स्टार्टिंग में अच्छी हो, आ, लेकिन जो क्लाइमैक्स है इस तरीके का बना दो, इतना बवाल बना दो कि वो पुरानी चीज़ें जो कुछ ख़राब अगर या फिर कुछ स्लो हो गया या फिर कुछ चीज़ें उतनी एंटरटेनिंग नहीं थी, वो उन लोग भूल जाएँ उसको, लोग उसको भूल जाएँ और लास्ट का आधा घंटा याद रखें, तो चीज़ें वहीं से गाइस बेहतरीन हो जाती हैं। तो क्लाइमैक्स में बहुत तगड़ा ध्यान दे रहे हैं गाइस ये लोग, जो एक्शन आपको दिखाने वाले हैं नेवर सीन बिफोर एक्शन होने वाले हैं। मूवी का बजट हो सकता है कि 400 करोड़ भी दोस्तों पहुंच सकता है। दो स्टार है, मे बी यहाँ पे कह सकते हैं कि HritikRoshan भी आजकल पैसों के साथ साथ वो भी लेने लगे हैं, शेयर भी लेने लगे हैं, और ये बहुत अच्छा डिसीजन बड़े बड़े स्टार्स का। Jrntr की गाइस फीस की क्या बात है, ऐसा कुछ सामने नहीं आया है, लेकिन इतना ज़रूर है कि यहाँ पे ट्रेंड अक्सर ही मैं गाइस देखता हूँ चलता रहता है War 2 का, और उसमें अपडेट्स आते रहते हैं कि अभी रिसेंटली में ही मुंबई में दोस्तों Jrntr अपनी शूटिंग को गाइस कर रहे हैं। अब कौन से गाइस शेड्यूल की शूटिंग हो रही है, वायरस बहुत स्ट्रिक स्ट्रिक है, ये सब चीज़ें गाइस बाहर आती नहीं है, लेकिन इतना ज़रूर है कि मूवी 2025 के 14 अगस्त को ही दोस्तों रिलीज़ होगी। आने दो भाई, जिन जिन मूवीज़ को आना है आने दो। कल तो एक अपडेट आया था लाहौर उन्नीस सौ सैंतालीस जो मूवी है यानी कि आमिर खान की, उसको भी शायद अगस्त में रिलीज़ किया जाएगा। इंडिपेंडेंस डे में होगा या नहीं पता नहीं, क्या पता अगस्त के लास्ट में हो, लेकिन मेरे हिसाब से आमिर खान का ये डिसीजन गलत होगा। बहुत बड़ी मूवी है आपकी, तो किसी स्पेसिफिक नॉन हॉलीडे के दिन भी रिलीज़ करते हो तो मूवी फाड़ देगी। लेकिन War 2 दिल्ली फाइल्स भी आ रही है, मुझे लगता है कि शायद जब तक मामला आगे आए, टीज़र ट्रेलर जब तक आए, तो शायद वो लोग मूवी गाइज अपनी पोस्टपोन या फिर प्रीपोन कर दें। लेकिन ये मूवी हंड्रेड परसेंट दोस्तों पोटेंशियल रखती है। ये मतलब गाइज यहाँ पे देखो सौ करोड़ नेट कलेक्शन हिंदी में करने का पोटेंशियल रखती है ये मूवी, क्योंकि ये लोग शायद मेरे ख्याल से चौदह तारीख को मूवी रिलीज़ कर रहे हैं, एक दिन पहले हॉलीडे का माहौल रहता है भाई, तो कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि हिंदी वर्जन से दोस्तों सौ करोड़ आ सकते हैं, बहुत हद तक चांस है कि टिकट के प्राइस भी बढ़ेंगे। तो अगर हम लोग यहाँ पे देखें आगे आने वाली मूवीज़ की कि कौन रिकॉर्ड तोड़ सकता है पुष्पा का, तो गाइज़ यहाँ पे War 2 सबसे ऊपर है, सबसे ऊपर है। और यहाँ पे फ़िलहाल कोई कैमियोज़ की शूटिंग अभी नहीं हुई। अब देखते हैं कि क्या आदित्य चोपड़ा कैमियो रखते हैं नहीं। हालांकि कुछ लोग ट्रोल करने की भी कोशिश कर रहे हैं कि Jrntr देवरा उतना नहीं चला, HritikRoshan फाइटर उतना नहीं चला, स्टारडम उतना अभी नहीं है, तो कैसे लगेगी ये ओपनिंग? भाई लगेगी, स्पाई यूनिवर्स की बात नहीं है, ये मूवी है ही इतनी ज़बरदस्त। कुछ लोग इस वजह से भी ट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई वो बच्चा क्या बना देगा, अयान मुखर्जी वो रोमांटिक मूवी बनाता है, लव स्टोरिया मूवी बनाता है, लेकिन भाई साहब यहाँ पीछे से आदित्य चोपड़ा गाइडेंस दे रहे हैं। दोस्तों आप लोग कह सकते हो कि हॉलीवुड के एक्शन डायरेक्टर को भी बुलाया गया है, तो एक्शन वो संभाल लेंगे, आप स्क्रिप्ट में ध्यान दो। तो गाइज ये कुछ चीज़ें हैं। War 2 में कुछ लोगों को स्क्रिप्ट थोड़ी सी ढीली लगी थी, लेकिन इस बार वो भी फटेगा। तो ये गाइज कुछ अपडेट हैं। तो फिलहाल आप लोग कह सकते हो कि मुझे लग रहा है कि हंड्रेड परसेंट चांस है कि ये मूवी पुष्पा के रिकॉर्ड को तोड़ने वाली है। और आप लोग ये मत कहा करो कि बॉलीवुड की मूवी नहीं तोड़ पाएगी या फिर साउथ की मूवी क्रिंज, साउथ बॉलीवुड ये वो। भाई ऑडियंस को घंटा फ़र्क नहीं पड़ता। आप लोग बैठ के कितनी भी हेट फैलाओ कि बॉलीवुड ख़त्म गया, टाटा गुड बाय, कुछ नहीं है इस, इसमें रखा, क्योंकि यहाँ पे वो जो जनता है उनको एंटरटेनमेंट चाहिए। देखो भाई के जी एफ, ट्रिपल आर, कांतारा, कार्तिकेय, ये मूवी चली थी ना दो हज़ार बाईस में, लेकिन फिर दो हज़ार तेईस में क्या हुआ, हाथ में गिनो, पठान इतना गाइस पीछे पड़ा गया, लोगों को मूवी अच्छी लगी, आसमान में लेके गए। गदर टू भाई कितना यहाँ पे ट्रोल किया गया बॉलीवुड की मूवी, एनिमल, जवान, डंकी, तो गाइस चली ना भाई मूवी। तो यहाँ पे चीज़ें अच्छी होनी चाहिए, कहीं के भी, कहीं से भी हो वो मूवी, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बताओ क्या है आपका कहना, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।